अगर दोस्तों वीडियो में टाइफ आप मैटरिक्स समस्ते हैं और देखते हैं कॉलम मैटरिक्स क्या होती है दोस्तों कॉलम मैटरिक्स की बेसिक डेफिनिशन यह होती है कि अगर मैटरिक्स में सिर्फ सिंगल कॉलम हो only one कॉलम अगर है तो उसको हम क्या बोलेंगे उसको बो आपको दिखाते हैं दोस्तों कि अगर मेरे पास एक structure है जो कि इस तरीके का है यह matrix A है और इसमें element किस तरह से लगे हैं दोस्तों देख लेते हैं 0, 1, 2, 3 ऐसे इसमें element लगे हुआ है इसका structure देखें दोस्तों क्या है यहाँ पर सिर्फ एक single column है इसको बोल देते हैं यह C1 एक single ही होगा तो यही दोस्तों definition है कि single column और only one column उसको हम बोलते हैं दोस्तों column matrix तो इसकी basic जब understanding लेते हैं तो इसका order भी देख लेते हैं क्या होता है दोस्तों अगर हम किसी भी matrix को represent करेंगे तो right side में इसका order लेखेंगे चार number of rows हैं और one column है तो इस तरह लिखते हैं दोस्तों इसका यह होगा number of rows यह होगा number of columns तो columns तो यहां पर क्या होगा इसकी value fixed होगी तो यह जो column है इसकी fixed value होगी और कितनी value होगी इसकी one जैसे कि मैंने definition से बताया तो अगर ऐसा है तो हम किसी भी generic terms को अगर लिखें जेनरिक value को लिखें तो किस तरह कहलाएगा column matrix इसी definition को ले जा matrix क्या होता दोस्तो order of column matrix कि यहां पर आपकी कोई भी value आएगी any value cross one मतलब कि जो row है row में आप कोई भी value दे सकते हैं बट column की value fixed ही होने वाली है जो की है one तो इस तरह से दोस्तों हम column matrix की definition बना सकते है column matrix की understanding ले सकते हैं अगर इसी को हम generic terms में देखें तो किसी भी matrix का जो general order हो क्या होता है तो simple है m into n होता है यह होते है rows और यह होते है column और यहाँ पर value किसकी fix हो जायगी एंकी value fix हो जाएगी और n की value यहां पर one होने वाली है ठीक है ना तो n equal to one तो इस तरह से हम इसका order define कर सकते हैं तो यह और order of column matrix, column matrix का order इस तरह बना सकते हैं, तो generic term से ही अगर मैं इसकी representation करूँ हूँ, तो किसी भी matrix को अगर मैं generic उसके structure से लेके जाओ, मनलते हैं, A matrix है, इसके structure से लेके जाओ, तो A, ये row हो गया, I row हो गया, J column हो गया, और किस तरह इसके order बनेंगे, M into 1, तो M क्या है, M है row, और 1 क्या है, 1 है column, इस तरह इसकी definition मैं बना सकता हूँ, किस type से और column matrix मैं बनाता हूँ, दोस्तों, मैं इसके आपको example देता हूँ, देखिए, ये वाला एक figure ले ले लेते हैं, इसमें जो matrix की definition है, element है 2 और 1, ये भी column matrix बन रहा है, तीक है, matrix का element, अगर हम single element इसके अंदर ले, let's suppose हम एक element ले लेते हैं, 9 इसके अंदर ये भी column बन रहा है, एक matrix लेते हैं, इसमें कुछ element बनाते हैं, 5, 6, 8, 7, 9, ये भी column matrix बनाता है, तो अब बड़ा matrix लेते हैं, बड़ा column matrix लेते हैं, दोस्तों, बड़ा matrix लेते हैं, मह लेते हैं, इसके generic element किस तरह लिखेंगे, a11, a21, a31, a41, ऐसे लिखेंगे, और कड़ते चले जाएंगे, कहां तक, am1 तक, तो जो basic understanding है, वो यही है, कि column matrix में देखेंगे, तो single column होता है, जैसे कि एक column देखेंगे, c1 column यह है, c1 यह है, c1 यह है, single column एक ही column है, number of rows different होता है, इसमें देखें यहां पर कितने row है, r1, r2, r3, r4, r5, ठीक है, यहां पर कितने row है, r1, r2, और करते चले जा रहे हैं, कहां तक, r100 तक है, similarly, जो हम generic matrix की बात कर रहे थे, जो c, यहां पर कितने row है, r1, r2, करते चले जा रहे हैं, rm तक, और इसका order अगर हम मनाएं, तो order क्या है, 2 into 1, इसका order बना, इसका order क्या है, 5 into 1, इसका order बना है, 100 into 1, इसका order बना है, m into 1, common चीज़ देखिए क्या है, सभी में column matrix में, जो column है, वो 1 दिया हुआ है, ठीक है, row कितने भी हो सकते हैं, column सिर्फ 1 ही रहेगा, एक basic understanding है, column matrix को बनाने की, generic term मैंने आपको यहां पर दिखाई क्या होती है और variable की form में उसको define किया, और यह बताया, number of row कितने होंगे, n और number of column कितने है, one fixed value है, उसके बाद मैंने different type की column matrix आपको बना कि दिखाई, यह वाली देखिए, जो column matrix है, इस, जो मैंने arrow से अभी बनाई है, इस column matrix में देखिए, one into one, यह square matrix भी कहलाती है, बट यहां पर क्या ह है, तो वो column matrix कहलाएगी, उसके बाद उसके row जितने मर्जी हो, मुझे मतलब नहीं है, number of row equal भी हूँ, column के कोई दिकत नहीं है, number of row जादा भी हूँ, कोई दिकत नहीं है, बट column हमेशा one ही होना चाहिए, यह definition column matrix की होती है, दोस्तों, तो इस तरीके से हम type of matrix समझ सकते है, column matrix की basic definition understand कर सकते हैं, I hope आपको काफी अचा लगाओगा, keep listening, keep learning, thank you